हेलो दोस्तों, मैं नागेंद्र राजपूत आपका स्वागत करता हूं world computer class में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं ms excel के कुछ फॉर्मूले हैं, जैसे कि सम फार्मूला है और आपका average formula के बारे में आज हम जानेंगे। Min फार्मूला क्या है, Max formula, formula क्या है और ऑटो सम फार्मूले से हम क्या करते हैं। तो चलते हैं अपनी excel की सीट पर। अब देखिए हमारे पास ये टेबल है और ये टेबल क्या है, एक मार्कशीट की लिस्ट बनी हुई है। इसमें स्टूडेंट के आईडी नंबर लिखे हुए हैं और आपका नेम लिखा हुआ है और सब्जेक्ट के नेम लिखे हुए और नंबर लिखे हुए हैं। मुझे इसमें से क्या करना है, सब्जेक्ट के जो नंबर हैं उनको प्लस करना है, average देखना है और सबसे कम नंबर किसके आए हुए हैं वो चेक करना है और मैक्सिमम नंबर चेक करना है। तो वो हम कैसे करेंगे, अब चलते हैं पहले वाले फॉर्मूले पर। तो पहला जो फॉर्मूला आपका सम फॉर्मूला है, आपने पहले भी आपने सम का यूज़ किया होगा और के हमने सम लगाया, हमें टोटल करना है सबका, तो मैं इस सेल में टोटल करता हूँ सम वाले में। तो मुझे क्या करना होगा, इक्वल लगाना होगा। जैसे ही मैं इक्वल प्रेस करता हूँ और यहाँ पर सम फॉर्मूला टाइप करेंगे और यहाँ पे फॉर्मूले का जो आर्गूमेंट यानी इस फॉर्मूले का जो पैरामीटर आपका शो होगा वो फर्स्ट नंबर पूछ रहा है और सेकंड नंबर पूछा जा रहा है। तो मुझे क्या करना होगा, माउस से पकड़ के यहाँ से इस तरीके से माउस को ड्रैग कर देना है। जैसे ही आप माउस से ड्रैग करेंगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा रेंज यहाँ पे ये यहाँ पे इनपुट हो जाएगा। और दूसरा भी तरीका हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हमने माउस से ड्रैग किया, मुझे क्या करना होगा, ये कौन से कॉलम में है, डी कॉलम में है, तो मुझे डी टाइप करना पड़ेगा। और कौन से रो में है, फोर में, तो फोर टाइप कर देंगे आप। तो डी फोर सेल का रेफरेंस ले लिया। यहाँ पे अनुपात रेशियो वाला चिन्ह लगा देना है आपको और लास्ट साइड का क्लिक आपका एच है तो एच लगा देना है और रो नंबर फोर है तो फोर टाइप कर देना है। तो इस तरीके से आपकी रेंज पूरी ले लेता है और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और इंटर कर देंगे। आप जैसे ही इंटर करते हैं तो आपका जो भी रेंज है, जो भी सम है उसका, वो आपका निकल के आ जाएगा। और इसी फॉर्मूले को आप ऑटो सम से भी कर सकते हैं। ऑटो सम की शॉर्टकट की होती है अल्ट के साथ अगर प्लस इक्वल दबाते हैं, अल्ट प्लस इक्वल आप जैसे ही दबाएंगे तो ऑटो सम हो जाएगा। और आपका होम टैब में आपका एडिटिंग ग्रुप में ऑटो सम कमांड आपको मिलेगी ये वाली। तो आपको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सम पे क्लिक कर देना होगा। तो जैसे ही आप ऑटो सम पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक फॉर्मूला आपका इनपुट हो जाएगा और उसके वो रेंज भी आपका ले लेगा और इंटर कर देना है, ऑटो सम हो गया। और इन सब का मुझे प्लस करना है, ऐड करना है नंबर, तो ये आपको क्या करना पड़ेगा, पकड़ के ड्रैग कर देंगे इस तरीके से और ये प्लस हो जाएगा। और यहाँ पे हम अगर यहाँ पर डबल टैप कर दें, यहाँ पर यहाँ पर डबल टैप कर दिया कोने पर, तब भी आपका प्लस हो जाता है। तो मेरे ख्याल से ये प्लस आपको अच्छे समय आ गया होगा। ऐड करना, सम फॉर्मूला किस तरीके से यूज कर सकते हैं, ऑटो सम से भी आप कर सकते हैं, शॉर्टकट की उसकी अल्ट के साथ इक्वल होती है, ऑटो सम से भी आप यूज कर सकते हैं और फॉर्मूला आप टाइप करके भी आप कर सकते हैं, ठीक है। और कॉमा के साथ भी आप फॉर्मूले को सम यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर लगाता हूँ, देखिए मैंने सम का यूज़ करना है मुझे, लेकिन कॉमे के साथ। अब मुझे जैसे ये प्लस करना है तो कॉमा लगा दिया, और मुझे ये वाली वैल्यू प्लस करनी है, कॉमा लगा दिया, और एक वैल्यू और ले लेता हूँ मैं, 81 कॉमा लगा दिया, एक और ले लेता हूँ, ये कॉमा लगा दिया, और मैंने ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। यानी जो रेंज मैंने ली हुई है, यानी 1 2 3, ये तीन सेल्स का डेटा मैंने इसमें सेल का एड्रेस डाला हुआ है, तो इन्हीं सेलों को ये प्लस करेगा। तो आप देख सकते हो, तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो, ऑटो सम भी कर सकते हैं, अल्ट इक्वल कर सकते हैं, और इस तरीके से आप फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं। जैसे अब चलते हैं नेक्स्ट फॉर्मूले पर। अब नेक्स्ट फॉर्मूला क्या काम करता है, average निकालता है। average का मतलब होता है, अब जैसे ये हमारी जो वैल्यू लिखी हुई है हमने, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, मैंने इसको बड़ा कर लिया, 2813 लिखा हुआ है, इसका टोटल क्या आएगा, ये मैंने निकाल लिया, 14 आ रहा है। देखेंगे हम, मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ, ये देखिए 14 आ रहा है। अब मुझे इसका average चेक करना है, तो average चेक करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे average formula लगाता हूँ मैं, average formula लगाया और यहाँ से लेकर ये रेंज देने में दे दिया और एंटर कर दिया। तो इसका जो average निकल के आ रहा है वो क्या आ रहा है, 3.5 आ रहा है, यानी इसकी औसत वैल्यू आ रही है। अगर मैं इन चार सेल्स में इसका इंटू कर देता हूं तो 40 निकल के आएगा। देखेंगे हम, मैं इसको हटा देता हूं, मैंने यहाँ पे इक्वल लगाया और इस सेल का एड्रेस डाल दिया और मैंने इंटू किया और 4 में इंटू करना है केवल, यानी नंबर ऑफ काउंटिंग कितनी सेल्स है, 1 2 3 4, और इंटर कर देंगे तो 14 आएगा। तो आंसर सही है, नहीं औसत हमारा सही आ रहा है। और इसी तरीके से किसी नंबर का औसत निकालना है तो average आप फॉर्मूला लगाएंगे। तो मैंने average लिखा और average लिखने के बाद सेल का रेफरेंस देना है, ये रेंज दे दिया मैंने ये और इंटर कर दिया। तो average वैल्यू जो आ रही है आपके सब्जेक्ट की वो आपकी एट थ्री पॉइंट टू आ रहा है। और मुझे सबका ही average निकालना है तो पकड़ के इस तरीके से आप ड्रैग कर देंगे। तो आप जैसे ड्रैग करते हैं तो आपका सभी स्टूडेंट का जो average वैल्यू है सब्जेक्ट में वो आपकी निकल के आ जाएगी। और average आप ऑटो सम वाले कमांड से भी आप लगा सकते हैं। average यहाँ फॉर्मूला दिया हुआ है, हमने पहले ऑटो सम भी किया था और आप यहाँ से भी ऑटो सम कर सकते हैं। जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये रेंज इसने ये ले लिया और मैंने रेंज हटा देता हूँ और मुझे इसमें से एक ये वाली सेल मैंने क्लिक कर लिया, दूसरा मैंने ये क्लिक कर लिया और मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया और एक और ले लिया, मैंने एंटर कर दिया। आप देखेंगे इसका मैंने जो सेल्स मैंने सेलेक्ट की थी उनका औसत वैल्यू आपका निकल के आ गया है, यानी average वैल्यू आ चुका है। तो मेरे ख्याल से अभी, अ, सम, अ, सॉरी, मेरे ख्याल से ये average जो फॉर्मूला है वो भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर फॉर्मूले पर। और मिनिमम फॉर्मूला क्या काम करता है, min. min का मतलब है मिनिमम। min का जैसे ये सब्जेक्ट लिखे हुए हैं हिंदी इंग्लिश मैथ, जितने भी सब्जेक्ट हैं आपकी, उसमें से सबसे कम नंबर कौन से सब्जेक्ट में आए हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, min फॉर्मूले का यूज़ करना पड़ता है। और आप जैसे min पे क्लिक आपने लिख दिया min और आपने रेंज डाल दिया यहाँ पर, यहाँ से लेकर यहाँ तक इस रेंज में सबसे छोटी जो वैल्यू है सब्जेक्ट में, कौन से सब्जेक्ट में सबसे कम नंबर आए हुए हैं वो मुझे फाइंड आउट करने हैं। तो आपको इतना लिखने के बाद आपको एंटर कर देना है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सबसे कम वैल्यू आपकी 75 आया हुआ है और इसको पकड़ के ड्रैग कर देना होगा। तो आप देखेंगे सभी स्टूडेंटों की लिस्ट निकल के आ चुकी है सबसे कम नंबर वालों की। और अगर मुझे पर्टिकुलर किसी भी रेंज सेलेक्ट करके जैसे पूरे में से सबसे कम नंबर देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, मुझे ऑटो सम से भी कर सकते हैं। जैसे कि मिनी फार्मूला पे मैंने क्लिक किया और इसने रेंज क्या ले लिया, ये वाला। मुझे ये रेंज नहीं चाहिए, मुझे क्या रेंज चाहिए, ये पूरा ले लिया मैंने, ये वाला, ये, और मैंने इंटर कर दिया। सबसे कम किस स्टूडेंट के नंबर आए, सॉरी कौन से सब्जेक्ट में, सॉरी सबसे कम वैल्यू किसकी है, 45 है। सबसे कम किसकी है 45, आप देख सकते हो ये आ रही है। तो सबसे मिनिमम वैल्यू अगर चेक करना चाहते हो तो वो आप मिन फॉर्मूले से आप यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको मिनिमम फॉर्मूला आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, मिन फॉर्मूला। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर फॉर्मूले पर, और नेक्स्ट नंबर जो फॉर्मूला है आपका वो है Max formula. Max formula क्या काम करता है, आपके डेटा में से सबसे बड़ी जो वैल्यू है उसको फाइंड आउट करता है। अब जैसे हमने यहाँ पर फॉर्मूला लगाया max, max लिखने के बाद आपको डेटा की रेंज देनी है। रेंज क्या देनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक दे दिया मैंने, सॉरी ये हटा देता हूँ, ये दे दिया यहाँ तक। सब्जेक्ट में से, यानी सभी सब्जेक्टों की रेंज दे दी मैंने, केवल एक स्टूडेंट की। और मुझे ये चेक करना है इस स्टूडेंट की सबसे बड़ी जो वैल्यू है, कौन से सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा नंबर आए हुए हैं, वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो 92 आपके आए हुए हैं, अब वो कौन सब्जेक्ट में आए, साइंस में आए हुए हैं। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। और मुझे सबका यहाँ पे चेक करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, पकड़ के यहाँ से ड्रैग कर देंगे और ड्रैग करने के बाद आपको इस तरीके से माउस से ड्रैग कर देना होगा। और आप देख पा रहे होंगे सब, सभी स्टूडेंट की सबसे मैक्सिमम जो वैल्यू है, जो सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा नंबर आए हुए हैं, उनकी लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है। और दूसरा तरीका आपका होता है, जैसे ये max में लिखा हुआ है, यहाँ पे मैंने ऑटो सम से भी आप यूज़ कर सकते हैं इसको, max को। जैसे मैंने max पे क्लिक किया, रेंज इसने ये उठा लिया, मुझे ये नहीं चाहिए, इसको हटा देता हूँ, डिलीट की से हटा दिया। और इसमें से सबसे, सबसे ज़्यादा नंबर किसके और कौन से सब्जेक्ट में आए हुए हैं, आपने रेंज दे दिया। रेंज आप देखेंगे यहाँ पे डी फोर से लेकर एच एटीन तक आपने ले लिया है और इंटर कर देंगे तो सेवेंटी, सॉरी, नाइन्टी सेवन जो है नंबर सबसे ज़्यादा हैं। अब किसके हैं आप चेक करेंगे, 97 ये देखिए ये आ रहे हैं। ओके, तो इस तरीके से आप वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, मैक्सिमम और मिनिमम और ऑटो सम और average. तो मेरे ख्याल से आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप न्यू व्यूअर हैं तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।